Hello friends, welcome back to my channel my baby care और मैं हूं आपके साथ अर्चना। फ्रेंड्स, अक्सर आपने डिलीवरी के बाद लेडीज़ को कहते हुए सुना होगा कि उनका बच्चा जो है दिन में ज़्यादा सोता है और रात में कम। कई लेडीज़ ये भी कहती हैं उनका बच्चा जो है बहुत कम सोता है या फिर बहुत ज़्यादा सोता है। तो फ्रेंड्स, हम आपको ये बता दें कि एक बेबी के लिए एक प्रॉपर नींद लेना बहुत ज़रूरी है, जो उसके अच्छे शारीरिक विकास के लिए और मानसिक विकास के लिए ज़रूरी है। तो हम पेरेंट्स के लिए ये ज़रूरी है कि हम इस बात का ध्यान रखें कि आपका बेबी पूरी नींद ले रहा है या नहीं। साथ ही साथ आपका बच्चा जो है कब सोता है, कब जागता है और कितनी देर सोता है, इस बात का भी आप ध्यान रखें। फ्रेंड्स, ये तो हम सभी जानते हैं कि हर बेबी अलग होता है और सबकी अपनी अलग-अलग ज़रूरत होती है। इसीलिए हम पेरेंट्स की ये ज़िम्मेदारी होती है कि वो ये देखें कि उनके बच्चे को आराम मिल रहा है या नहीं। एक से बारह महीने तक के बच्चों का जो स्लीपिंग पैटर्न है वो अलग-अलग होता है। जैसे कि कोई बेबी दिन में ज़्यादा सोता है तो कोई रात में। कई बार बच्चे लंबी नींद ना लेकर छोटी-छोटी नींद भी लेते हैं। तो आपके घर में अगर बेबी है और आप ये समझ नहीं पा रहे हैं कि आपके तीन से छः महीने के बेबी का क्या स्लीपिंग पैटर्न होना चाहिए, उसे कितना सोना चाहिए, तो ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है। तो चलिए जानते हैं इसके बारे में। देखिए, तीन से छः महीने के बच्चे को चौबीस घंटे में से बारह से सोलह घंटे तक सोना चाहिए और तीन से छः महीने के बच्चे रात के समय जो है लंबी नींद लेते हैं और इस एज में बच्चे रात के टाइम जो है नौ से दस घंटे की नींद ले सकते हैं और वो रात को भूख लगने पर ही जागते हैं। फ्रेंड्स, इस एज में बच्चे दिन के टाइम जो है तीन से चार घंटे की नींद लेते हैं, पर वो नींद जो है वो लगातार नहीं होती है, बल्कि छोटी-छोटी नींद यानी कि दो से तीन बार में वो इस नींद को पूरा करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये तो हुआ कि तीन से छः महीने के बच्चे को कितनी नींद लेनी चाहिए। अब हम आपको बता दें कि अगर आपको बच्चे को नींद की आदत डालनी है तो आप कुछ ज़रूरी चीज़ें कर सकते हैं, जैसे कि दिन के टाइम बच्चों को ज़्यादा खेलने दें और बच्चे के साथ आप भी दिन में ज़्यादा से ज़्यादा टाइम बिताएं। अगर आपका बेबी जो है शाम के टाइम सोने के लिए जो है परेशान करता है तो आप उसका थोड़ा ध्यान भटका सकते हैं, उसके साथ खेल सकते हैं या फिर उसे घुमाने के लिए ले जा सकते हैं। ऐसा करने से क्या होगा कि बच्चा थोड़ा सा अगर लेट सोएगा तो बच्चा रात को अच्छी नींद लेगा। नेक्स्ट फ्रेंड्स, रात को सोते समय आपको बच्चे को अच्छे से दूध पिलाकर सुलाना चाहिए। जब बेबी का अच्छे से पेट भरा होता है तो बच्चा जो है जल्दी नहीं जागेगा और अच्छी नींद लेगा। रात के टाइम जब बच्चा सो रहा हो तो आपको जो है कमरे में अंधेरा कर देना चाहिए, ताकि जो है बच्चा रात और दिन का जो फ़र्क है एक तो वो फील करे और बच्चा आराम से सो पाए। इस एज में जब भी बच्चा सोए तो आप उसी के पास रहें, क्योंकि बच्चे जो हैं कभी-कभी अपने आप को अकेला पाकर डर जाते हैं और फिर अच्छे से नहीं सोते हैं। इसके अलावा जब आप दिन में बच्चे को सुलाएं तो आप अगर बच्चे को दिन में अच्छे से मसाज करके और नहलाएंगे तो इसके बाद जो है बच्चा एक अच्छी नींद लेता है, जो कि बच्चों के लिए काफ़ी अच्छा है। तो बात हुई कि आप अपने बच्चे को अच्छी नींद देने के लिए क्या-क्या कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं कुछ ऐसे लक्षणों की जिन्हें देखकर आप ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपके बच्चे को नींद आ रही है।
फर्स्ट देखिए फ्रेंड्स, जब बच्चे को नींद आती है तो नींद आने पर बच्चा रोने लगता है और चिड़चिड़ाने लगता है। इसके अलावा फ्रेंड्स, बच्चे के जो एक्सप्रेशंस हैं वो भी चेंज हो जाते हैं, बच्चे थोड़ा मुंह भी बनाने लग जाते हैं। तो ये देखकर भी आप पता लगा सकते हैं कि बच्चे को नींद आ रही है। इसके अलावा बेबी जो है अपने आँख और कान जो है रगड़ने लगते हैं। साथ ही जब बच्चों को नींद आती है तो बेबी जो है जम्हाई यानी कि यौन करने लग जाते हैं। इसके अलावा एक और चीज़ होती है कि देखिए, जब बच्चे को नींद आती है तो बच्चे अपनी मुट्ठी जो है वो कस कर बंद कर लेते हैं। तो अगर आपका बेबी भी ऐसा कर रहा है तो इसका मतलब यही है कि आपके बेबी को नींद आ रही है। तो फ्रेंड्स, ये चीज़ें अगर आप देखें तो इसका मतलब यही है कि आपके बच्चे को नींद आ रही है। फ्रेंड्स, बच्चों को प्रॉपर नींद लेने के साथ साथ एक साउंड स्लीप लेना भी ज़रूरी है। साउंड स्लीप से मतलब जितनी वो नींद ले रहे हैं वो उनकी एक अच्छी नींद होनी चाहिए, उसमें किसी तरह की कोई डिस्टर्बेंस नहीं होनी चाहिए। तो इसीलिए आप ध्यान रखें कि आपका बेबी जब भी सो रहा हो तो आपके घर में, आपके रूम में किसी तरह का शोर ना हो, वहाँ पे तेज़ लाइट ना हो, ताकि बच्चा आराम से सो सके। क्योंकि जब बच्चा आराम से सोएगा तो बच्चे का ग्रोथ भी अच्छा होगा। तो फ्रेंड्स, यही था हमारा आज का वीडियो। आई होप आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। हम आगे भी आपके लिए ऐसे ही वीडियोस लाते रहेंगे। Thank you.